आहो आहो अच्छा लगा जी देखिए ये कहानिया यूही नहीं बनती है ये कहानी सच्की कहानी है हम सब लोग आज यहां पर अलग अलग जगहों से आए हैं इतनी मुश्किलातों से खड़े होके गर्मी के अंदर भी यहां पर अडिक रूप से डिके वे हैं इसके पीछे ए हमारे नाम और धरम अलग अलग हो सकते हैं विकिन हम सब लोगों की एक चाहत है कि हम सारे कामियाब होने के लिए यहां पर आएं या हर इंसान आज के वक्त में क्योंकि बड़ा कंपिटिशन का जमाना है बड़ी बागदोर वाली जिंदगी है हर व्यक्ति कामियाब होना च चाहता है ताकि वो साधारन लोगों की भीड से अलग निकल के अपनी अलग पहचान बना सके यस लेकिन यह जो काम्याभी है ना यह यूहीं मजाक में खरीदी नहीं जा सकती और कमाई भी नहीं जा सकती काम्याभी हासिल होती है डॉक्तर गगंदीप सिंग की तरह सतत लगातार अठक परियास करके हासिल की जाती है इसी तरह से आज आप निर्ने लेके जाएंगे और लगातार सतत परियास करेंगे तो काम्याभी आपके भी दामन में होगी जाते हैं हम यहां पर बाते केवल काम्याभी की करेंगे यह बिजनस तो हर व्यक्ति आपको समझाता है सारे लीडर्स यहां पर बहुत सक्षम है हर चीज को बहुत बारीकी से हिंदुस्तान के कोने कोने में पहुचाते हैं और आप लोग बहुत लखी हैं कि आप एक ऐसी टीम के साथ मे हैं मुझे यहां पर मोका दिया आप सब लोगों के सीनियर लीडर ने डॉक्टर साब ने मैं शुकर गुजार हूं कि इतने सारे लोगों के बीच में मुझे हाजिर होने का मोका दिया आपके जो अप्लाइन स्पॉंसर है डॉक्टर गगंदीप सिंग और उनके भी ऊपर ज अब इसले आए हैं तिशी का सपना था नमबर वन बनने का और हम यहां पर इसी लिए हैं कि आपकी टीम हिंदुस्तान में में नमबर वन बने अभी तो शुरुवात है पांस साल का बच्चा है, साड़े पांस साल का, फ्रू कर दिया, इसके उद्दिश्य बड़े कलियर है, जो नए लोग आए है, वो समझ ले, बिजनस क्या है, वो तो समझ में आ जाएगा, प्लान क्या है, वो भी समझ में आ जाएगा, प्रॉडक्ट भी समझ में आ जाएंगे में बात है इसका उद्देश्य क्या है और वो उद्देश्य मेरे को क्लियर हुआ अप्रेल 2001 में मैंने जॉइन किया था और मेडम ने जिसे बताया अगस्त 2001 में जाके ये उद्देश्य समझ में आए आज आपने भी इस बिजनस को कब से जॉइन किया है मैत्वपुर नहीं है डिसाइड करना मैत्वपुर है चाहे आपको एक साल हुआ है कि एक महीना या एक दिन या एक सप्ता आज आपको निर्ने लेना है कि इसका वास्तविक उद्देश्य क्या है जब इस कंपनी के मालिक से हम मिले तो उनकी आँखों के अंदर वो चमक उनका फोलादी द्रड निश्चे उनका वीजन उन्होंने कहा कि ये केवल कपड़े बेचने के लिए मैंने बिजनस शुरू नहीं किया है उपर वाले ने इश्वर ने मुझे एक सपने में कोई बीज दिया है कि इसके द्वारा तुम हिंदुस्तान को आर्थिक रूप से अजाज करा सकते हो इसलिए ये आर्थिक आजादी का अभियान है यही विश्वास यही विश्वास अंदर तक बेट गया मैंने का अब तो इसको बिजनस के तरीके से नहीं करना है एक सेनिक की तरीके से करना है एक क्रांती कारी की तरह से करना है और चुनून अपने भीतर लिया पाँच मैने तक कोई रिजल्ट नहीं लेकिन वो विश्वास इतनी बड़ी ताकत होती है वो निर्ने इतनी बड़ी ताकत होती है उसमें आस्था समाईत हो जाती है परिनाम सकारात्मक होते हैं अगले ही मैने सेप्टेंबर में 30 परसेंट लोगों ने का जी यह 31,000 का चेक ए परनी परती है क्योंकि मेरे को भी मोटिवेट किया 22,000 के चेक ने टेकनिकल अचीवर के उस लेवल ने उस दिन मैंने निर्ने लिया था कि चाहे आज मैं किसी भी लेवल पर हूँ आने वाले 6 महीने में मैं रोयल टेकनिकल पर पहुंचूंगा क्योंकि मेरे को अब काम करना इसको चलाएगा और चला छे महीने बाद हमारी अप्रेल 2002 में इंकम ती चौहत्तर अजार सात्सों सताथी की और लेवल तर टेकनिकल बॉदर का आज वो तर्द भी यहां पर शेयर किये गए कि चार डिग्रियां बहुत सारी ती मैं डबल एमे हूं डिपलो माइन लेवर ल लेकिन मार्केट में करोडों यूवा उन डिग्रियों को लेकर बेचने को तयार हो तो चार अजार रुपे की मासिक पगार भी नहीं मिल पाती है चार छे आच दस अजार रुपे में अपने आपको बेचना पड़ता है और वही काम मैं भी करता लेकिन इश्वर ने बचाय इश्वर ने बचाया पड़े शुक्र गुजार है उसके आज जब चार लाख की इंकम घर में आती है तो ऐसास होता है कि यह बिजनस किस तरह से जिंदगियों को बदल देता है अस्वक्त इस वक्त लोग मजाक उड़ाया करते थे लेकिन आज उस पिल्डिंग को और उनकारों को देख्के लोग मुड मुड के देखते हैं ऐसा आपके साथ भी होाई अब तो बिजनस बहुत तेजी से चल रहा है और आप लोगों के सामने चेलेंजेज आएंगे फिर भी आएंगे मजाक बनाएंगे लोग फिर भी कहेंगे प्रूवन हो चुका है सिस्टम तीस लाख से ज़्यादा डिस्टिबूटर लगबग साड़े चार पांच अजार पिकप सेंटर सवा दोसों के लगबग प्रॉडक्ट पांच सो रुपए से लेके पंदरा लाख रुपए तक की महिने की इंकम करोडों रुपए कमाने वाले लोग कूँके एक्जामपल सब कुछ हमारे पास है हम हिंदुस्तान की नंबर वर्न मल्टी लेवल बन चुके हैं लेकिन मैं आपको बता दूँ आप सब लोग एजुकेटेड हैं यहां पर चंडिगट पुरे हिंदुस्तान को एक अलग रूप में रिपरजेंट करता है आपका बड़ा वीजन है आपके बड़े विचार है आप जान ले कि दुनिया की किसी भी मल्टी लेवल कंपनी के अबर आ रही है और पिछले एक महिने में दो लाख तेतीस हजार लोगों ने फॉर्म साइन कि एक बड़ी घटना दुनिया की किसी भी वेब साइट पे इतने लोगों ने एक साथ विजिट नहीं किया एक दिन में लेकिन पिछले महिने हमारी वेब साइट पे एक लाख छी 88,000 लोगों ने केवल 12गंते के अंदर विजिट किया था अदो कर ऑट हम नंबर वन है अभी लेकिन हमें संतुष्ट्ट नहीं होना है क्योंकि ये आर्थिक आजादिका भियाने अरूप शेखावत को आजिए आज काम करें तब ही पैसा आएगा नहीं करें तब भी पैसा लेकिन ये मिशन है आर्थिक आजादी का घर घर में कोने कोने में गाउं गाउं में शहर शहर में डानी डानी में ये मैसेज दूद के रूप में लेकर जा रहे हैं कि आपको भी आजाद होना है यहां अनूप शेकावत आपकी आजादी के लिए आया है अपनी आजादी के ल एक्सपर्ट लोग है मैं दूसरी जगों पर बोलता हूं कोई जबाब नी देता है मैंने भी लिखा था लगा था लगता है नए परिंदों को उड़ने में जिसम की बात नहीं लोगों के दिलों तक पहुंचना है इतनी दूरी त्य करने में वक्त लोगने दो राजनितिक आजादी में थाई सो साल लगे थे पहुत सारे लोगों ने कुर्बानियां दी मेरे वीर भाई यहां पर बैठे उस धर्ती को मनमन करके आया जहां के चप्पे को पैदा किया इनको पैदा किया शहीद भगतिंग को पैदा किया इस आर्थिक आजादी के अभियान में भी इस धर्ती ने पीछे क्दम नहीं हटाए इसने पैदा किया एक लाल नहीं महालाल सतीस पंडित को जिसने जन जन तक यह सलाब पहुचाया कि आर्थिक आजादी क अबियान है तो आप सेंपे सब्सक्राइब है हमें हमें आज शपत लेनी है उस चहीद की उसकी शहादत की किसम आज हाद में पानी लेके प्रण करना है कि जीते जी चाहे कुछ हो जाए इस आर्थिक आजादी के अबियान के लिए काम करना है पैसा तो पीछे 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 चलता हुआ नहीं दोड़ता हुआ नहीं उड़ता हुआ आएगा पैसा इतना आएगा कि परवा नहीं करनी है आपको सोचना भी नहीं है आप तो एक जजबात के स सिरफ एक मकसद, एक जाहत, एक जुनून, अपने बीतर जुनून की हदों तक आपने इस अभियान को जजबातों के साथ किया, एक रांतिकारी की तरह से, एक सेनापती की तरह से किया, तो आपको काम्याब होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती, क्योंकि आपके साथ अभी एक पिक्चर रिलीज हुई थी कुछ समय पहले रंग दे कि आप लोगों ने तो देखती हुआ है ओके वैसे में पिक्चरें देखता नहीं है बहुत अच्छा किया जी मेरे को किसी ने प्रमोट किया था कि इसमें कोई आप के लिए मैसेज है तो मैसेज के लिए तो हम कहीं भी पहुंच जाएं पहुंच गे पिक्चर होल भी कि बिस्मिल की कवीता अंदर एक जजबात पैदा कर दिया उसने वो कहते हैं मैं सोच रहा था कि ये तो सब आर्सियम के लिए ही कह रहे है वक्त आने दे दिखा देंगे तुझे ऐ आसमा हम अभी से क्या पताएं क्या हमारे दिल में है सब्सक्राइब करना राजनिती आजादी के लिए इनक्लाप का नारा दिया गया आज आर्थिक आजादी एक आपको ये नारा बुलंद करना है यस देखिए क्यों नहों लोग कहते जी कि कंपनियां दूसरी भी बहुत सारी आ रही है ये भी आई ये चली जाएंगी ये हो जाएगा वो हो जाएगा इतने चलते हैं लोग चलते नहीं है काम्याभी हरकिस इंसान को नहीं मिलती मुफत में परोसी जाती हासिल करनी परती है मैंने कहा और ये सिस्टम तो एक माध्यम है आपको ऐसी संगत मिलती है कि आप पर काम्याभी की रंगत चड़ जाती है हंड्रेट परसेंट सक्षेस का रेशो दुनिया की किसी भी कंपनी में किसी ने देखा हो ना देखा हो इन आखों ने इन पास तालों के अंदर सफलता का सो परसेंट रिकोर्ड देखा है तो वो केवल और केवल आर्ट सेम बिजनस के अंदर जो भी चुटा है वो सारे के सारे लोग का भी आप है जो भी लोग लोग इस स्स्सेंट में आते हैं कि इसमें खौने के लिए कुछ नहीं है यकीन खौने के लिए कुछ नहीं है सब्टिन हजार रुप्भिया आप देते हो तीन आजार से जृदा का समान आपको मिलता है साथ में फशूम बर्ने से दो लाग रुपे का एक्सिडेंटल इंशोरेंस मिलता है बीस परसेंट का राशन कार्ड बनता है जिंदगी बर के लिए एक बिजनस अपोर्चुनिटी मिलती है लाखों करोड़ों रुपया महीना कमाने की चाहता तो कुछ नहीं है इसलिए नहीं आना है इस सिस्टम में आता क्या है बहुत कुछ है हम 15 साल से जेपुर शहर में रह रहे हैं कभी भी हिम्मत नहीं करी कि एरपोर्ट पे जाके एरोपलेन को देखें जब भी आसमान से उड़ती थी तो बड़ी अच्छी लगती थी बाहर निकल के देखते थे घर से कैसी होती है हो सकता है आप में से कुछ कि पिड़की हइट पर समझ में आता है कि तुसद्रा है कि पर केलकटा जा रहा था तसंदर नहीं चारा था उपर से समझ में आया लेकिन उससे भी ज्यादा समझ में आया पहली बार यल flooding रागाल की विए जाते सब को रीशीव करने के लिए लोग आए तक्तियां लगा रखी थी क्योंकि कुछ लोग परीचित थे कुछ नहीं थे अनूप शेखावत और जैसे ही हम गए 18-20 लोग मालाओं से गुल दस्तों से लाद दिया तो समझ में आया कि अनूप शेखावत तेरे गाओं में तेरे शेहर में तो दो आदमी कि तिरको इतना रेस्पेक्ट नहीं दे सकते थे यहां पे अंजान धर्ती हिंदूस्तान की सबसे बड़ी सिटी में लोग इतना रस्पेक्ट कर रहे हैं तो समझ में आया कि विस इस आर्टीम देशा है चंडीगड में चंडीगड में कोई पूछने वाला नहीं था है कि यहीं तो अब कैसे कैसे बताएं फिर भी और करने के लिए पंदरासो रुपए कर जैसे जिनोंने लिए आज 117 किस तरह से बताए कि कितने किस्ते आँए बनाइे इस बिजनस ने फिर भी हनुमान होता तो छाती फाड़ के दिखाता कि RCM बिजनस ऐसा है कामियाभिया रातो रात नहीं मिलती आज से हमें जगना होगा आज से हमें प्रण करना होगा हमें पहचान करनी होगी कि हमारे भीतर कौन सी कमजोरिया हैं कौन सी कभिया हैं उनको एक एक करके बाहर निकालना होगा जब हम लगातार यह करेंगे तो भारे अंदर एक एनरची आएगी एक उत्सा आएगा एक आत्म विश्वास आएगा और फिर हम हर तरह की चुनोतियों का मुकाबला करने के लिए ततपरसा से त्यार रहें फिर कोई ना करेगा तो फरक नहीं पड़ेगा क्यों जी वरना लोग रोने लग जाते कि मिर को मना कर दिया है हरे काम या भी बच्चे की तरह मा के सामने जैसे रोते बच्चे की तरह लोग अपलाइं की सामने रोते चलताई नहीं आ एक जूट ज्टेन को यह ना पो आपे क्यो और एंडोस्तान के कोने कोने में रिजनस्यों काइस उल रहा तो इस सिस्टम को इतना मजबूत बना दे इतना मजबूत बना दे कि सारी विदेसी कंपनियों को यहां से जाना पड़े और हिंदुस्तान पुने सोने की चडिया बन जाए हैं कि हिंदुस्तान से विदेसी कंपनिया चली जाएगी तो बेरोजगारी बढ़ जाएगी इतनी बड़ी बड़ी तन खाएं कहां से मिलेगी अरे 260 लोग हैं मातर 1947 की आजादी से लेके आज तक जिनके घर में 5 लाग की इंकम आती है 207 उधारण पेश किये उन्होंने यहां तो पास साल के अंदर 207 से जदा उधारण है आने वाले पास साल में हजारों उधारण होंगे पाच लाग से उपर की इंकम के आर्शें बिजनस के अंदर कोई जरूत नहीं है हमें मजबूत करना होगा अपने आपको फोसला बुलंद करना होगा और यही आवान करने के लिए आज मा का अशिरवाद लेके आपके बीच में आया हूँ एक गाना आपके साथ में शेयर करना चाहूंगा यू तो अकेला ही चल कर गिर के संभल सकता हूँ मैं तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता हूँ मैं मांगा है तुम्हें दुनिया के लिए अब खुद ही सनम फैसला कीजिए आज माने यही आशिरवाद दे के विजा की बेटे दूसरों के लिए जीना है यस तेक्यू आप और हम मिलके चमतकार कर सकते हैं यस क्रांटी लाने के लिए लाखों करोड़ों लोगों की आवश्क्ता नहीं पड़ती है चंद मर्द के बचे यहां और और यह बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ अधरवाज नाले मेरे शब्लों को चंद मर्दों की आवश्क्ता होती है अपने आपके कदमों को द्रड़ता के साथ दिकाने की दुनिया की कोई ताकत उन्हें हिलाने सकती चाहे इन्हें देख लीजिए कुछ कहानिया बनाई इन चित्रों ने आज इसी लिए हम लोग सलाम करते हैं इनको कल 26 जनवरी और 15 अगस्त पे हिंदुस्तान के राष्टपती और प्रधान मंतरी के द्वारा और मुख्य मंतरियों के द्वारा बहुत सारे लोगों को ऐसे लोग जो कुछंद गाने गाते हैं उन्हें पदमशिरी से भूशित किया जता है जो किसी खेल में थोड़ा सा के नाते एक दिन आएगा जब मर्लों प्रांध भी भारत रत में जैसे पुरुषकार से सम्मारित क्या जाएगा यह कोई साधारन जजबा नहीं यहां पे खून पसीने मेडम कैरिती खून पसीने की कमाई अरे इससे बड़ा कोई पसीना नहीं हो सकता निगेटिविटी का स पर बड़े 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 चिकोटियां कटी जाती है चुटकले के सजाते हैं मजा के उड़ाई जाती है हसा जाता है बड़ा संगर्स करना पड़ता हमें हमारी कामयाभी कोई साधरन कामयाभी नहीं है दोस्तों उन संगर्सों के दिनों में मुझे एक चीज ने बहुत या एक कविता जिसे मैं बार-बार रिपीट करता हु अपनी बातों में, कि संघरस और संघरस, मेरे संसकार, मेरे व्यवार, मेरे रोजगार में, एक फिलबसिला रहा संघरसों का, सबने नाम दिया मन मानी का. मैं कहता हूँ जब मन है तो मन मानी क्यों न खरूं। मैं लरूँगा तक कर लूँगा मुश्किले सहलूँगा पर भागूँगा नहीं पढ़ूँगा चुनोती बनकर मैं बनाओंगा अपनी पहचान अपने पीछे मुझे मजाक उडाती हसी सुनाई देती है लेकिन एक दिन ये हसी बहुत पीछे रह जाएगी और मैं पहुंच आपके जुबानी आपकी कहानी ये हवान करता ये प्लेट फारम लोग कहते जी पहले जुड़ गए उनका चल गया मेरे दोस्ते जिनों ने बिजनस मेरे साथ में शुरू किया बड़ी तेजी से किया तो तीन-चार महिने बाद में मेरे को मिले मैंने पूछा जी क्या हाल है तो कहा जी बस यूही कट रही है मैंने क्या आ यार आप तो आरसम बड़ी तेजी से कर रहे थे कर आरसम चली रहा क्या भी? मैंने का जी गजब आप तो मेरे से बहुत अच्छा कर रहे थे का सब बेवकुब बनाने के दंदे हैं सारा फाइदा उपर वालों को जाता है अपन लोग तो यूहीं किस्ते हैं मैंने का दोस्त शुरू तो तुम्हारे साथ किया था तुम पेजी से कर रहे थे मैं तो 50 लोग थे मेरे साथ तुम्हारे साथ 500 लोग थे तुम्हारी नजरें थी कि उपर वालों को फाइदा जाता है तुमने छोड़ दिया मेरी नजर थी कि असली इंकम टेकनिकल लेवल पर आती है और मैं टेकनिकल पर आगया सिंपल अरे कंपनी में कोई रिश्वत तो नहीं चलती कि डॉक्टर गगंदीप सिंग के फारम पे अपने आप यूरों ने टेकनिकल अचीवर का लेबल लगा दिया और ठपा लगा दिया हो सब जीरो से शुरुवात करते हैं पहला जेक मेरा 133 रुपए का था आज तक 76 लाग रुपए आ चुके हैं 76 लेक सारे चार साल पर शुरुवात सब को जीरो से करनी परती है आपकी नजरे कहा है वहां पर आपको डिसाइड करना है अभी रूबी लेवल पे हूँ आने वाल historic use a widget अलाग रुपए मेरे घर में आये लेकिन लगबग 76 करोड रुपया मेरे group में भी बचा और है किसी के फैयों दो लाख भाटिवार॥ की साथ हैं एक लाग दो लाग धाई-लाग रूपे की यहां तेरा मेरा नहीं है, यहां डोक्टर गगंदीप सिंग और अनूप शेखावत अलग अलग नहीं है, आर्फियम बिजनस एक उद्दिश है, एक चाहत, एक मकसद, एक जुनूम, कुछ देर के लिए बस इस बात को तु दिल में महमान कर, इस बात को हमने महमान कर लिया, इस आर्थिक आजादी के मिशन में भी शहाद देनी है, छोटी छोटी कुर्बानिया देनी है, ताकि इस मकसद को हम महान मकसद बना सकें, जुनून में एक अलग सी आग पैदा हो सकें, तच्चाई और नेकी के साथ सब का आशिरवाद होता है, यस, नेकी के साथ में काम कर जिन दोस्तों को सफलता नहीं मिल पा रही है, उनको भी सहयोग करना है, कोई बहाने नहीं बनाने, उनको छिटकना नहीं कि तु कुछ नहीं कर रहा, नहीं, जो भी जज़बात के साथ में इस बिजनस में लग रहा है, उसको हमें मदद करनी है, और मैं आज यहाँ पर कियां बदली है, पस लगे रहो, यू, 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 सब लगे रहो, एक दिन मुझसे चार गुना इंकम भी आपके घर में आएगी, यस, अब मैं आपको बता दू, बड़ी बात नहीं कह रहे, प्राउड नहीं समझेगा, यह दिखाई देने लग याए कि आने वाले क पूद समय बात, चार लाख नहीं, चालीस लाख रुपया भी एक महिने का आएगा, और फिर चार करोड रुपया भी एक महिने का, हमारा हजबेंड वाइप का एक सपना है, क्योंकि सपना बहुत जरूरी है, आपको एकसाइटेट करने के लिए, काम करने के लिए सपना लेना, क्योंकि बहुत सारी विरांगनाएं, बहुत सारी कलपना चाउलाएं, इसलिए नहीं बन पाती है कि उनको पढ़ने का मौका नहीं मिल पाता, हमारे दिल में वो जज़बात है कि वहां से कुछ निर्मान हो इस तरह की पीडी का, कि हम आने वाले हिंदुस्तान पे ग सीतियां बजाई जाती है, माताएं बहने भी बीच में होती है, कितनी भी सीति बजाएं, कितनी भी डांस करें, लेकिन यहां पे एक अलग सा संसकार है, जो रग रग में बसा हुआ है, एक एक डिस्टिबूटर के बीतर, हिंदुस्तान का कोई भी फिल्ड हो, आर्सियम से बहतरीन तरीका, आर्सियम से बहतरीन प्लेट पारम, आर्सियम से बहतरीन निगाहें किसी की नहीं हो सकती महिलाओं के लिए, यहां पे जो इज़त और जज़बात महिलाओं के लिए है, वो बाहर आप देख नहीं सकते, यहां पे संसकार से सीचा जाता है, डोक्टर गगं हैं जीते जी सब लोगों को स्वर्ग का दर्शन कराएंगे यह हमारा वादा है जीते जी वक्त लगेगा एक शायर ने कहा है मिलादे खाक में हस्ती अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलके ही गुले-गुल-चार होता है कि मिठाना होगा अपनीगो को छोड़ना होगा हम चिपके रहते अपनी इगो से कि मैं उसको क्यों показ उसने मुझे यह कह दिया अप लाइन से लोग इस तरह से कई बाट क्रॉस लाइन से इस तरह सिकते मैं प्यार बढ़ा ये जो़की ये प्यारका बिजनस से हमारे है कुल के अंदर एक साथना होती है वो मेरे को लगता है कि आर्शियम पे बोला जा रहा है पच्चे गा रहे होते हैं मैं सुन रहा होता हूँ जोत से जोत जगाते चलो प्रेम की गंगा बहाते चलो राह में आए जो दीन दुखी तब को गले से लगाते चलो प्रेम की गंगा बहाते चलो प्यार बांटिए जितना बात सकते हैं उतना प्यार बांटिए स्वर्ग के दर्शन होने लगेंगे दोस्तों जजबातों के साथ में इस बिजनस को करना है ठीके रहना है बहुत लंबी दूरियां हमें तै करनी है मिलकर के क्योंकि आपकी काम्याभी में ही हमारी काम्याभी चुपी हुई है आपकी सफलता ही हमारी सफलता है हम सब मिलके बहुत आगे चलेंगे बहुत आगे बढ़ेंगे लेकिन मिलके काम करना होगा यहां के आज के माहौल को देखकर मुझे फिर से एक कवी की याद आ गई सभी लोग केते हैं आप ये कवीताएं बड़ी गाते हूँ मैं कहता हूँ जी मैं तो नहीं गाता बस आ गई अपने आप समझ में सीखने को मिल गई दर उदर से दुश्यंत कवी ने कहा आग के ऊपर हो गई है पीड परवत सी फिखलनी चाहिए इस हिमाले से कोई कंगा निकलनी चाहिए जिरप हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी चाहत है कि ये सूरत बदलनी चाहिए और मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही हो कहीं भी आग मगर ये आग लगनी चाहिए आग लगनी यहां आकर यहां आकर मैंने महसूस किया कि आज ये दीवार पर दो की तरह हिलने लगी शर्त मगर ये थी कि बुनियाद हिलनी चाहिए मेरे सीने मे ना सही तेरे सीने में सही हो कहीं भी आग मगर ये आग लगनी चाहिए ये आग लगनी चाहिए आज आज ये आग का जजबात लेकर जाना है गबराना नहीं है परिस्तितियों से इसमें सक्सेस का एक ही मंत्र है अधिक से अधिक लोगों को लाके मिटिंग में दिका दो बस चाहे जैसे भी हो और एक जुनून अपने अंदर भर लो कि हर व्यक्ति को शोदा प्लान शोदा बीमारी व्यांट बीमारी आफ बीमारी का एक इलाज शोदा फालाज प्लाज यजग पी निकटीविटी यह चार-वगोगों को शोदा प्लान विचल्ट निगले मिस और आपके साथ होगा ही होगा जब आप ये शोदय प्लां कर नहीं करण करनोवर था मेरा पांच करोड से ज्यादा था एक महीने का एक बाद रही है चंदीगड़ में कितनी सारी ऐसी फिक्त्रियां जो पांच करोड महीने का करोबार करती है तो करोड के इन्वेस्टमेंट वाली कंपनियों के अंदर भी पांच करोड महीने का करोबार नहीं होता य कोई चीटिंग नहीं हो सकती किसी पे नजर निगरानी रखने की आवश्चक्ता नहीं किसी को एक रुपया भी तनखा देने की आवश्चक्ता नहीं इससे बड़ा टेंसन फ्रीक बिजनस और क्या हो सकता है अगर बात करें तो आप ही के साथ हिंदुस्तान में जिने जाना ज या सुरगे सतीष जी ने यहां पे जब गए तो चेक था एक लाग सतर जार रुपय का और लास्ट मंद का चेक के दो लाग चौरानवाई जार रुपय का अब धर्ती पे रहते हुए एक सतर और धर्ती से ऊपर रहते हुए दो चौरानवे कौन सा सिस्टम है इस तरह का तो सोचा भी नहीं जा सकता इससे बहतरीन और क्या तरीका हो सकता है एक डोक्टर को बड़ा प्राउड होता है कि मैं डोक्टर हूं लेकिन जाता है तो सारी सारी कापिलेत अपने साथ ले जाता है आर्सियम का टेक्निकल अचीवर यहां है तब भी इंकम है और वहां है तब भी कोई मुकाबला नहीं कोई मुकाबला नहीं कई लोग कहते जी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है बड़ी मेहनत करनी पड़ती है अरे काई की मेहनत प्रस्षी को अंजय कर रहे हैं एक फिक्चरों में देखा करेसे की लोग ओटोग्राफ ले दे लेकिन लाइन लगा कि यब लोग पड़रा esperar अक्ट समझ में आता कि विश्ग ऩाइस बैसे शिरम analyses की लोग फोटो ग्राफ लेते हैं लेकिन यहां पे जब ने समझ में धी आता इसलिए चीख ना भी पढ़ना चिलना भी पढ़ता है कई लूहाला भैस्त ना भी पार समझो आपके लिए आपके बीवार के लिए नहीं तो समाज के लिए नहीं तो देश के लिए करो किसी भी कारण को पैदा करो लेकिन करो क्योंकि आपके उपर बहुत बड़ी नितिक चिम्मेदा रही है आने वाला समय आपको माप नहीं करेगा तस साल बात जब आपके पड़ोसी हेलिकॉप्टर में तस साल बाद इस बिजनस से हमें भी अपना खुद का हेलिकॉप्टर खरीदना है यह कहां से आगे यह सपने अरे चार टीन शेट के कमरों में सरंगर्स था एक कमरा नी बना के दे पारे थे मिसेज को वो कैती जी आप तो चांद तारे तोड़ने की बातने करते थे वह सब को छोड़ो एक कमरा बनवा दो ताकि मेरे बच्चों को इदर उसे उदर सामान को इदर से उदर नहीं करना पड़े आज इतने बड़े-बड़े सपने इस सिस्टम की वज़े से इस आर्षियम लोग कहते हैं कि बेवकुप बनाते हो बड़ी-बड़ी बाते करके लोगों क बनने में फाइदा है या लुक्वार अब अगर अगर बेवकुप मानते हैं तो भी बनिये है क्या हिए कrav Light चेहरा दिखाते हैं कि भाया उठ फोन करके पूछो किसी को भी भाया क्या हाल है का जी बस कट रही है कि अरे i24 यां यहों के बाद में उपर वाले ने काटने के लिए भी जै कि जा और काट के वापिस आजा सिर्速ता और तो कुछ वह कहते थे कि वह खून काहो किस मतल़ का जिसमें जीवन ना रवान्वांभी है और जो परपस होकर पैठता है वह खून नहीं है वहो हम अपने खून की रवान्गी Flowers नहीं नहीं मैं हैorg एक बार अपने परिवार की तस्वीर से अपने आपको अलग करके देखिए कैसी सूरत नजर आएगी उन बीबी और बच्चों की ये बूरी बात है लेकिन सोच कर तो देखिए किसी के भी साथ में हो सकता है क्योंकि हर रोज अखबार भरे पड़ी रहते हैं इनी गटना होते और यहां के किसी भी बड़े होस्पिटल की अमर्जिंसी वार्ट के अंदर पांच मिनट के लिए खड़े होकर देखना कितने सारे टायर पंचर होके आफिर कितने सारे ब्रस्ट हो जाते हैं यह किसी के साथ भी हो सकता है तो क्या कर लिया हमने ऐसा कि हम अपने परिवार के security के लिए निश्चिंट हो सकते हैं करिए RCM business केवल दो साल आने वाले केवल दो साल दे दीजिए जिंदगी भर के लिए आजाद हो जाईए निर्ने आपको करना है कि जिंदगी भर काम करना है या केवल दो साल येस अब साथ में पैसा नहीं मैंने का पैसा security satisfaction name fame सब कुछ तो free में मिलेगा सब कुछ free में मिलेगा अरे अपने सीने में एक जजबात पैदा कर लो इसको यहां से करो इसको अठा दो यह बड़ी गड़बर करता है बड़ी तो खड़ी करता है कि पंद्रा सो रुपे में पंद्रा लाग की इंकम कैसे possible है कैसे चलेगा फिर तो company ढूब जाएगी फिर तो company दिवालिया हो जाएगी यह हो जाएगी वह जाएगी अरे हिंदुस्तान के अंदर कोई भी बड़ी से बड़ी company कई सालों से काम कर रही है वह कंपनियां भी इस साथ करोर सोच कर देखें कहा जा रहे हैं हम कहा है यह मैत्वपुन नहीं हमें जाना कहा है यह बहुत मैत्वपुन है दिल से इस business को कीजिए ताकि आने वाले समय में लोग आपके किस्ते कहानिया कहें कि यह वो सक्स है जिसने मेरी जिन्दगी बदल दी आज लोग पैर है यस बना दिया है इस सिस्टम ने पहले नहीं मानता था मैं कि इन्सान भी भगवान हो सकता है इस सिस्टम से ऐसास होता है कि लोगों की जिंदगी बदलने का माध्यम जो बन रहा है वो भगवान से कम है क्या हाँ आज सतीष्टी पंडित किसी भगवान से कम थे क्या फरिश्टा था कितने सारे लोगों के घरों में चराग जला गए कितने सारे चेहरों की मुस्कुराहत उनकी वज़े से आई कितने सारे लोग जो स्टेज पे चड़के आंसू निकाल के कहते हैं कि मैं तो आत्म हत्या करने वा सिर्चिनियर लाखों रूपया महिना कमाता है तब लो खुद के लिए कमाता है यहां पे लाखों रुपया जिसको आएंगे अकेला कामयाब नहीं हो सकता वो कईलों की कामयाबियों का माध्यम पन के कामयाब हुसकता है हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि कर बला हो बला परहित सरिस धरम नहीं भाई पर पीडासम नहीं अदमाई दूसरों की मदद करने से बड़ा कोई पुन्य नहीं हो सकता और दूसरों का नुकसान करने से बड़ा कोई पाप नहीं हो सकता हम नुकसान किसी का नहीं कर रहे हम तो केवल और केवल मदद कर रहे हैं भला कर रहे हम से बड़ा पुन्ने कहा होगा हम से सच्चे खून पसीने की इमानदारी की सच्ची सोची इंकम कहा होगी दुनिया के कहीं किसी फिल्ड में नहीं मिलेगी जो आर्सियम में मिल रही है वो तो योद्धाओं को मिलते जिन में जजबात होता है कुछ कर दिखाने का आशियम बिजनस के अंदर जॉइनिंग तो पंद्रा सो से तीन अजार में किसी को भी मिल जाएगी लेकिन तमगे उनी लोगों को मिलेंगे जिनके अंदर जजबात होगा कुछ कर दिखाने का आप में है पेचे है यहां तो सारे शेयर और बबर शेयर है लो को हाकने की और समझाने की जुरथ ओती है शेयर तो अपने इसकाफ़ी छलते तहां जहां निग को देखता हूं कि आपना होनर मालूम हैं जिस तरफ निकल जाते हैं रास्ता बना लेते हैं आप सब लोग अपने अपने रस्ते तैयार करने वाले लोग हैं आपके उपर बहुत शांदार और बहुत अच्छे लोगों के वरद हस्त आपके साथ में हैं बस हम तो रहास की है है जी कहते हैं कि गुरु का ग्यान दक्षिना के बिना अधूरा रह जाता है तो मैं भी कुछ मांग लूँ सबसे अच्छा कामियाब सिश्चे कौन बना दुर्योधन का वो नमक खाते थे क्योंकि कोरवों के शासन में वो राजगुरु थे जो भी थे उनका वो न इस यह था जिसका नाम था एकलव रोनाचारिय ने कभी उसको धनुस पकड़ना भी नहीं सिखाया लेकिन केवल उसकी प्रतीमा को गुरु मान के उसने सीखा और उससे भी बड़ा धनुदर बन गया जिसको उसने सिखाया अंगुठा भी तक्षिना में दिया था उसने मैं इस तरह की कोई चीज नहीं मांगने वाला कई लोग सोचते हैं जी पचास रुपे तो पहले से ले लिए कहीं और तो पैसे के लिए नहीं आए मैडम ने सच कहा था डूबने के लिए नो फिट पानी बहुत है इश्वर इतना देरा है सपने में भी नहीं सोचा था खर्च करते हैं उससे पहले बहुत बड़ा चेक आ जाता है पहले सोचा करते थे कि क्या ये संभव है अब तो खुद को भी यकीन नहीं होता कि इतनी भी इंकम आती है अब यकीन होने लग गया कि अब तो बहुत बढ़ी बढ़ी इंकम आने वाली है एक ही एक ही मांग है एक ही दक्षिना है कि आज पतले कि जब तक नहीं रुकूंगा तब जब तक टेकनिकल अचीवर ना पंचाओ कर सकते हैं कितने लोग है जो आज निर्ने ले चुके कि मुझे टेकनिकल अचीवर बंदा है ओ ग्रेट जोड़दार बालिया